नमस्कार दोस्तों मेरा नाम रमिश है और मैं आज आपके सामने ये फिलिप्स कमपणी का चेम्पियन मोडल नमबर इसका है और इसमें एफ हैम मेडियम सौट और टीवी वन और इसका मोडल नमबर 384 है तो इस रेडियो में जो फॉल्ट थी वो ये कि इसके जो है सो बीस वार्ड के स्रोलर से इनको डैरेक्ट जो है इनका जो ये पलस है और ये माइनस है जहां पे जोर करके इनमें बीस वार्ड स्रोलर से डैरेक्ट इनमें जोर दिया गया था जिसके कारण ये रेडियो खराब हो चुकी थी तो कोई भी सारे चार फॉल्ट के जगह अगर इनमें बार फॉल्ट की सप्ले इनको होती है तो इनमें यहां जो ये आईसी लगी रहती है ये खराब होने के चांप अधिक होते हैं और यहां जो ये आईसी लगी होई थी अब देख सकते हैं यहां पर ये आईसी लगी होई थी इसका नंबर Ze Hazra अधिक बनते हैं तो mégसे ही मेरे पास ये रेडियो आये तो मैं सबसे पहले इनका और अइसी चहकी होते है और इन में बैट्री की सप्लाइ दे करके यहां पे मैंने ओडियो को चेक गिया तो यह ऐसी बिल्कुल सही थी यह खराब नहीं हुई थी और यहां जो यह ऐसी लगी हुई थी यह आईसी खराब हो चुकी थी और यहां का जो रेश्टर है तो यह रेश्टर जो है बिल्कुल जल चुकी थी और यह का यहां से सप्लाइ यहां नहीं आ रही थी जैसा कि आप देख रहे हैं तो यहां यह देश्टेंस खराब हो चुकी थी और यहां का यह ऐसी खराब हो चुकी थी और यहां पे जो है अब यहां पे सारे चार भोल्ट इस केपिस्टर पे भोल्टे जाते हैं वो पूरी तरह खराब हो चुकी थी जिसका मोडल आ देख रहे हैं इस तरीके से और यहां का जो कपिस्टर लगा हुआ है यह भी खराप हो चुके थे ब्रस्ट हो चुके थे यह कपिस्टर और यह कपिस्टर जोनों ब्रस्ट हो चुके थे और इसकी यह audio तो जैसे ही मैंने इसका ओडियो चेक किया और यहां पे मैंने वोल्टेज चेक किये यह केपिस्टर पे तो यहां वोल्टेज मुझे प्राप्त होई और यहां का रेइस्टर मुझे खराप होने के कारण यहां पे वोल्टेज नहीं प्राप्त हो रहे थे तो यहां पे मैंने एक रेइस्टर लगा करके देखा यहां भोल्टेज मुझे मिल लए थी इसके बावजूर ये रेडियो सिर्फ घर घरा हट की आवाज आ रही थी एस्टेशन कुछ भी नहीं आ रहे थे तो मैंने मार्केट में ये आईसी निकाल करके इसको लाने के लिए भेजा तो मार्केट में किसी भी दुकान में एवलेबुल इसकी आईसी नहीं थी तो इसके बाद ये कोई सर्कुट में से मैंने ये ही नमबर सेम जो है 2003 नमबर है ये जो है सोचिप साइसी है चोटी और ये जो है इतनी बरी आईसी आप देख रहे हैं तो नमबर दोनों का सेम है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे 2003 लिखा हुआ है देख सकते हैं 2003 नमबर इसका लिखा हुआ है तो यह चिफ्ट IC नहीं एविलेबल होने के कारण तो यह IC मैंने किसी सर्कीट में से ओपन किया और यहां का एक नमबर पिन जो है यहां का आता है और यहां का एक नमबर है तो उस हिसाफ से मैंने इसको एक नमबर और दो नमबर पे दो नमबर सिरियल बाई इसको कनेक्शन किया जैसा कि आप देख रहे हैं यह नहीं मिलने के अगर मुझे सेम IC मिल जाती तो मैं यहां पे लगा लेता और इतनी बड़ी समस्या नहीं होती जैसा कि आप इसकी वायरे देख रहे हैं तो नहीं मिलने के कारण मैंने इसको सिरियल बाई सिरियल कनेक्शन किया तो यह रेडियो बिल्कुल काम कर रही है जैसा कि मैं आपको बजा के दिखा रहा हूं आपको अबसंद्टे है मैंने आवाज इसकी सम कर दी है आपको अबसंद्टेह है और इसकी नोजियंग्रेवन ने निसलिख आति कि यह साउट बेब है तो यह बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रही है तो अगर कोई भी सामान मार्केट में एवलेबूल नहीं है चाहे वो कोई भी आईसी हो अगर सेम नमबर का है बस आपकी मोडल की परिवर्तन हो जैसे यह चिप्स है और वह तो आप सेम नमबर की आईसी लगा सकते हैं लेकिन उसकी सीरियल एक नमबर देख ले अगर आपने इसकी उल्टी पिन लगा दिये उल्टी कनेक्शन कर दी तो यह आईसी खराब हो जाएंगे और काम भी नहीं जाएंगे तो आज का यह वीडियो बहुत ही महत्तुन है कि मैं आपको दिखा रहा हूं कि इस तरीके से मैंने कनेक्शन किया आप इसका मोडल देखी रहे हैं कि इतनी वायरे हमें कनेक्शन करनी पर हैं आप देखरें तो देखिए अगर कोई भी 12 वोल्ट की सपला है अगर सारे 4 वोल्ट की जगह प्राफ्ट होती है तो 90% मैंने इतनी रेडियो बनाई है यहाँ का आईसी जिसमें किसी किसी में 57 नंबर लगे रहते हैं और बहुत से नंबर लगे रहते हैं तो यहाँ का आईसी जो है बहुत ही बहुत ही कम खराब मुझे मिले यह इस्टेशन की आईसी है बहुत ही कम मिले सबसे ज़्यादा मुझे यहाँ का ओडियो आईसी कराब मिला लेकिन यह रेडियो में उल्टा हो गया यानि इसकी ओडियो आईसी जो है बिलकुल सही है और इसकी जो station की input IC है वो खराब हो गई वजह जो हो लेकिन मुझे यहाँ खराबी वही मिली तो उमीद करते हैं आप समझ गए हैंगे तो आज के वीडियो के लिए बस इतना है वीडियो लास्ट टैम तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है